नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले 19 अप्रैल को खेले जाने वाले आईपीएल 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है Lucknow Super Giants versus Royal Challenger Bangalore के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला होने वाला है वो होने वाला है उन्नीस अप्रैल को शाम को साढ़े सात बजे D Y Patil sports stadium Mumbai के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाएगा। उससे पहले फ्रेंड्स, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से है, छत्तीस हज़ार छः सौ यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर रोजाना चल रहे हैं एक लाख रुपए तक के गिव अवे, साथ साथ आपको कमेंट गिव अवे जो कि हमने फिर से स्टार्ट कर दिया, जिसमें एक ईजी क्वेश्चन हम आपसे पूछते हैं, उसका जवाब आप कमेंट में देखकर जीत सकते हो कैश। तो वो इन्फॉर्मेशन भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं मैच डिटेल के बारे में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट से। तो आप देख सकते हो दोनों ही टीमों की टीम प्रदर्शन, टीम परफॉर्मेंस के बारे में बात करूं तो लखनऊ की टीम ने इस सीजन में छः मुकाबले खेले हैं, चार जीते हैं, दो हारे। वहीं पर रॉयल चैलेंजर की टीम ने भी छः मुकाबले खेले हैं, चार जीते हैं और दो हारे। अब बात कर ले प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में, तो प्लेयर परफॉर्मेंस भी आप देख सकते सकते हैं। के एल राहुल जब भी खेलते हैं आरसीबी के सामने ग्यारह मैचों में पाँच सौ एक रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी इकहत्तर की एवरेज से। तो जाहिर सी बात है कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस आपके लिए बन सकते हैं। फिर हम बात करें क्विंटन डिकॉक की, जो कि फिलहाल के एल राहुल के साथ ओपनिंग कर रहे हैं। आरसीबी के सामने जब भी खेलते हैं नौ मैच में तीन सौ बासठ रन बनाकर आ रहे हैं, वो भी पैंतालीस की एवरेज से। तो ये भी कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस हमें यहाँ पर नजर आते हैं। फिर हम बात करें क्विंटन डिकॉक, इस ग्राउंड पर जो क्विंटन डिकॉक का एवरेज है वो लग, बहुत अच्छा हमें नजर आता है, लगभग साढ़े चालीस का यहाँ पर एवरेज नजर आ रहा है इस ग्राउंड पर क्विंटन डिकॉक का। फिर हम बात करें जेसन होल्डर की, तो भैया जेसन होल्डर जब भी खेलते हैं आरसीबी के सामने पाँच मैच में सत्तर रन बनाए हैं, सत्रह की एवरेज से, लेकिन नौ विकेट ये निकाल चुके। जाहिर सी बात है हम जेसन जेसन होल्डर को जब भी अपनी टीम में लेते हैं तो एज ए गेंदबाजी हम अपने उन्हें अपनी टीम में लेते हैं। फिर हम बात करें यहाँ से फैफ डुप्लेसी की, तो भैया फैफ डुप्लेसी का रिकॉर्ड भी आप देख लीजिए, परफॉर्मेंस देख लीजिए। इस ग्राउंड पर तीन मैच में एक सौ एक रन बनाए हैं, तैंतीस की एवरेज और एक फिफ्टी भी जड़ चुके हैं इस ग्राउंड पर फैफ डुप्लेसी। तो फैफ डुप्लेसी भी एक अच्छी चॉइस हमें नजर आते हैं। वहीं पर हर्षल पटेल लास्ट सीजन इनका बहुत अच्छा गया था, स्टार्टिंग बहुत अच्छी रही थी। यही इस ग्राउंड पर दो मैच में तीन विकेट ये भी निकाल चुके हैं। तो ये तो थी मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट की बात है। थोड़े से रिस्की प्लेयर मैं बताऊंगा, अगर वो चल गए तो आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा सकते हैं। वहीं असरंगा तीन मैच में सात विकेट निकाल कर आ रहे हैं इस ग्राउंड पर। वहीं पर विराट कोहली का प्रदर्शन अगर आप देखोगे, अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो विराट कोहली को, तो इस ग्राउंड पर विराट कोहली नहीं चले हैं, चार ओवर में ओनली तिरसठ रन बनाए हैं, वो भी बारह की एवरेज से। तो कहीं ना कहीं स्मॉल लीग या फिर आप ग्रैंड लीग टीम में इन्हें ड्रॉप कर कर चल सकते हो। बात कर लेते हैं यहाँ से पिच रिपोर्ट के बारे में। तो पिच रिपोर्ट क्या कहता है, आप देखोगे यहाँ पर जो मुकाबले खेले गए हैं वो सत्ताईस मुकाबले हुए हैं, उसमें ग्यारह मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, सोलह मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर रहा है वो रहा एक सौ छप्पन का, जो कि दर्शा रहा है एक न्यूट्रल विकेट को। अगर हाईएस्ट लोवेस्ट की बात करें तो दो सौ सोलह रन का यहाँ पर हाईएस्ट बना है, बयासी रन का यहाँ पर लोवेस्ट बना है।
स्कोरिंग पैटर्न की अगर मैं बात करूँ तो स्कोरिंग पैटर्न भी आप देख लीजिए, डेढ़ सौ से कम रन यहाँ पर दस बार बने हैं, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच भी दस बार बने हैं, एक सौ सत्तर से एक सौ उनबे के बीच तीन बार बने हैं और एक सौ नब्बे से ऊपर ओनली चार बार बने। तो यहाँ पर लो भी देखने को मिला है, यहाँ पर बैलेंस भी देखने को मिला है। तो मैं मान के चल रहा हूँ एक न्यूट्रल विकेट है, एक सौ पचास के करीब हमें स्कोर इस मैच में देखने को मिल सकता है। अगर इस सीज़न की मैं बात करूँ, इस सीज़न में इस ग्राउंड पर क्या हुआ है, तो आप देखोगे इस ग्राउंड पर अभी तक जो रन बने हैं इस सीज़न में 205, 208, फिर 128, 132, 193, 170, फिर आप देखोगे एक सौ उनसत्तर, एक सौ सत्तावन, एक सौ उनपचास, एक सौ पचपन, फिर आप देखोगे यहाँ से एक सौ चौपन, एक सौ पचपन, एक सौ बासठ, एक सौ अड़सठ। तो आपको जो रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है, जो अभी तक जो मुकाबले हुए आईपीएल में इस सीजन में, तो डेढ़ सौ के करीब आपको देखने को मिल रहा है। फिर आप देखोगे दो सौ सोलह, एक सौ तिरानवे अच्छा स्कोर बना था, फिर एक सौ बानवे, एक सौ पचपन, फिर एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन। तो कहने का मतलब ज़्यादा जो रन यहाँ पर बने हैं वो डेढ़ सौ के करीब करीब बने। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि ये डेढ़ सौ के लगभग स्कोर हमें यहाँ पर इस मैच में देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो के लखनऊ टीम से हम बात करें तो आप देखोगे केएल राहुल लास्ट मैच में शतक जड़कर आ रहे हैं, 103 रन की पारी खेली थी। फिर क्विंटन डिकॉक 24 रन, मनीष पांडे 38, वहीं पर मार्कस स्टोइनिस ने 10 रन प्लस एक विकेट लिया था। वहीं पर दीपक हुड्डा है, आयुष बडोनी है, कुणाल पंड्या, फिर आप देखोगे जेसन होल्डर, दुष्मंता चमीरा, आवेश खान और रवि बिश्नोई। तो कुछ इस प्रकार रही रह सकती है लखनऊ की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। कोई भी चेंजेस होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा टॉस के बाद में। फिर हम बात करें लास्ट मैच की गेंदबाजी की, तो जेसन होल्डर ने चार ओवर में चौंतीस रन देकर एक विकेट लिया था। दुष्मंता चमीरा ने भी चार ओवर में अड़तालीस रन देकर एक विकेट। फिर आवेश खान चार ओवर तीस रन देकर तीन विकेट निकाले थे। रवि बिश्नोई ने चार ओवर में चौंतीस रन देकर एक विकेट। मार्कस स्टोइनिस ने दो ओवर गेंदबाजी की थी, एक विकेट लिया था। वहीं पर कुणाल पंड्या ने दो ओवर सोलह रन दिए थे, इन्हें कोई विकेट मिला नहीं था। तो ये गेंदबाजी रही थी लास्ट मुकाबले में लखनऊ की। अगर मैं बात करूं रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की टीम से, तो आप देखोगे फैफ डुप्लेसी इतनी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आ रहे, तो कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग में आप इन्हें ड्रॉप कर कर चल सकते हो। फिर अनुज रावत भी पूरी तरह से फ्लॉप चल रहे, एक मैच में अच्छा खेले थे। फिर विराट कोहली दो मैच में अच्छा खेले, बाकी के मैचों में फ्लॉप रहे। फिर हम बात करें ग्लेन मैक्सवेल ने बहुत अच्छी फॉर्म दिखाई थी लास्ट मुकाबले में, पचपन रन की पारी खेली थी। दिनेश कार्तिक ने छियासठ रन की पारी खेली थी लास्ट मुकाबले में। फिर शाहबाज अहमद है, फिर है प्रभु देसाई, वनिंदु हसरंगा, हर्षल पटेल, जोश हेजलवुड और मोहम्मद सिराज। तो कुछ इस प्रकार देखने को मिल सकती है दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। अगर मैं बात करूं इस लास्ट मैच की गेंदबाजी की आरसीबी की, तो ग्लेन मैक्सवेल ने दो ओवर किए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। मोहम्मद सिराज ने चार ओवर में इकतीस रन देकर दो विकेट लिए थे। हेजलवुड ने चार ओवर में अट्ठाईस रन देकर तीन विकेट लिए थे। फिर शाहबाज अहमद ने दो ओवर उन्नीस रन कोई भी विकेट नहीं मिला था। हर्षल पटेल ने चार ओवर में चालीस रन देकर कोई भी विकेट नहीं लिया था। वहीं पर वनिंदु हसरंगा ने चार ओवर में चालीस रन देकर एक विकेट निकाला था। तो ये तो हुई कुछ स्टेट्स की बातें, पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बातें और लास्ट मैच में की गेंदबाजी की बातें। तो देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फैन टू प्ले ऐप की टीम और साथ साथ हम बात करेंगे ड्रीम टीम के बारे में कि ड्रीम टीम क्या हो सकती है। उससे पहले फ्रेंड्स, आप जो इंटरफेस देख रहे हो फैन टू प्ले ऐप का देख रहे हो, फैन टू प्ले ऐप अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो फैन टू प्ले ऐप की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करते ही आप जो बोनस मिलेगा उससे आप हंड्रेड परसेंट जो बोनस वाली लीग चल रही है बिल्कुल फ्री में खेल सकते हो। साथ ही साथ जो पच्चीस परसेंट बोनस आपके पास पड़ा होगा वो पच्चीस परसेंट आप ग्रैंड लीग में भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और पहले डिपॉजिट पर आपको यहाँ पर दो सौ परसेंट बोनस भी मिल जाता है। तो बहुत अच्छा ऐप है fan to play, link video के नीचे डिस्क्रिप्शन में। और ध्यान रखना जो हमारे कैश गिव अवे चल रहे हैं, कमेंट गिव अवे चल रहे हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन मैंने टेलीग्राम पर दे दी है। टेलीग्राम ओनली लिंक से ज्वाइन करना है जो कि मैंने दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। बात कर लेते हैं टीम के बारे में। तो टीम से आप देखोगे विकेट कीपर सेक्शन में बात करूँ तो लोकेश राहुल का ऑप्शन है, क्विंटन डिकॉक का ऑप्शन है और दिनेश कार्तिक का ऑप्शन है। हालांकि दिनेश कार्तिक अच्छे लय में नजर आ रहे हैं लेकिन इनका बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा नीचे रहता है। तो मैं फिलहाल के राहुल और क्विंटन डिकॉक को लेकर चलूंगा। बल्लेबाजी सेक्शन की बात करें तो फैफ डुप्लेसी मेरी टीम में आ जाते हैं, विराट कोहली मेरी टीम में आ जाते हैं और मेरी टीम में आ जाते हैं मनीष पांडे। फिर आपके पास दीपक हुड्डा का ऑप्शन है, फिर आप चाहें यहाँ से तो आयुष बडोनी को लेकर चल सकते हैं। फिलहाल मनीष पांडे, विराट कोहली और फैफ डुप्लेसी को मैंने अपनी टीम में जगह दी है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल, मार्कस स्टोइनिस और वहिंदु असलंका तीनों ही बेहतरीन ऑलराउंडर मैंने लिए। आप चाहें तो जेसन होल्डर को ले सकते हो, मैं क्रेडिट मैनेज नहीं कर पा रहा था, अगर आप कर पाओ तो जेसन होल्डर ले सकते हो। फिर कृष्णप्पा गौतम भी है, कुणाल पंड्या, शाहबाज अहमद और प्रभु देसाई। तो ऑप्शन आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे। फिलहाल मैंने स्टोइनिस, वहिंदु असलंका और ग्लेन मैक्सवेल को अपनी टीम में जगह दी है। गेंदबाजी की बात करें तो हर्षल पटेल मेरी टीम में आ जाते हैं, आवेश खान मेरी टीम में आ जाते हैं और मैंने लिया है यहाँ पर रवि बिश्नोई को। अच्छे ऑप्शन की बात करूँ तो आपके पास हेजलवुड का बेहतरीन ऑप्शन है, आपके पास दुष्मंता चमीरा का अच्छा ऑप्शन है और मोहम्मद सिराज का अच्छा ऑप्शन। गेंदबाजी आप बढ़ाना चाहो तो हेजलवुड और दुष्मंता चमीरा ज़्यादा अच्छे ऑप्शन लग रहे हैं, इनमें से आप किसी को भी लेकर चल सकते हो। फिर हम बात करें कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो आप मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन भी देख लीजिए। मेरे जो कैप्टन रहेंगे वो रहेंगे के एल राहुल, वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे वो रहेंगे ग्लेन मैक्सवेल। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स फिर से आपको नोट करवा देता हूँ, हमारा टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से, ध्यान ये रखना है छत्तीस हज़ार छः सौ यूजर हमारा टेलीग्राम पे, इसी टेलीग्राम को फॉलो करना है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। ध्यान रखना पॉसिबिलिटी ये भी है कि आपको सर्च करने पर हमारा चैनल नहीं मिलेगा, आपको जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है उसी से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है और वहाँ पर जो कमेंट गिव अवे वगैरह चल रहे हैं उसको भी आप फॉलो कर लेना, फ्री गिव अवे चल रहे हैं उसको भी आप फॉलो कर लीजिएगा। चलिए देख लेते हैं टीम। तो दोस्तों मेरी जो टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। Quinton de Kock, Lokesh Rahul, Manish Pandey तीनों ही बेहतरीन बल्लेबाज, फिर विराट कोहली और फैफ डुप्लेसी। तो बल्लेबाजी क्रम मेरा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया है। फिर से याद दिला दूं, फैन टू प्ले ऐप की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। फिर वहिंदु असलंका, मार्कस स्टोइनिस और ग्लेन मैक्सवेल ऑलराउंडर मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया। फिर आवेश खान, रवि बिश्नोई और हर्षल पटेल को मैंने लिया। आप चाहें तो आपके अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हैं, जैसा कि दुष्मंता चमीरा को आप ले सकते हो, जेसन होल्डर को आप ले सकते हो, ऑप्शन बहुत सारे, तो आप आपके हिसाब से चेंज कर सकते हो। चलिए अब बात कर लेते हैं ड्रीम टीम के बारे में।
तो फ्रेंड्स ड्रीम ऐप की जो मेरी टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। Quinton de Kock, Lokesh Rahul, Marcus Stoinis, Virat Kohli और फैफ डुप्लेसी, पांच अच्छे बल्लेबाज मेरी टीम में आ गए। फिर Glenn Maxwell, Hazlewood, Harshal Patel, Wanindu Hasaranga, Ravi Bishnoi और जेसन होल्डर। तो ड्रीम पर जो टीम है बिल्कुल ही डिफरेंट बनेगी क्योंकि अलग अलग ऐप के अलग अलग क्रेडिट होते हैं। ध्यान रखना ड्रीम की टीम अगर मैं किसी भी तरह का कोई भी चेंजेस करूंगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। साथ ही साथ मेरे जो कैप्टन होंगे वो होंगे K L Rahul, vice captain vice captain होंगे मेरे ग्लेन मैक्सवेल। फ्रेंड्स फिर से नोट करवा देता हूँ, आपने अगर अभी तक टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आपको मैं टेलीग्राम पर फॉलो करना है। टेलीग्राम पर रोजाना एक लाख रुपए तक के गिव अवे चल रहे हैं और कमेंट गिव अवे भी स्टार्ट हो चुके हैं, कैश भी आप वहां पर जीत सकते हो, तो टेलीग्राम जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Thank you very much.